मरा संसार नी गाड़ी चाल फ्रेम थी पराठा बनाऊं हुँ तो ओच्छा तेल थी टोपू ना पपा खाए बड़े होस थी मता जी राकिसा उने हे मुखेम थी मरा संसार नी गाड़ी चाल फ्रेम थी अरे वाप रही बापू जी काने का टैम हो गया है और टोपू की बापा भी अवी तक उठे नहीं उनको जगह ना पड़ेगा अगरना मुझे कहें गए दोया मुझे उठाया क्यों नहीं पता था तैपू के पापा घोडे बेचकर सो रह होगे तैपू के पापा ओ, तैपू के पापा औरे चलिए, उठिए सूरण दना कपके निकल चुके है इखे, होप तक सोते रहेंगे, उठिए उठिए औरे क्यों सता रही देया, तुछने देना अरे, सता नहीं रही हो आपको, जगा रही हो चलिया उठिये उठिये तो iên अच्छिया ठीक यह ठाटिये हठिये, सोने दीजिये चले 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 चल्या क्यों परेशान कर रही है जा ना अरे, तबो को चीछा तो वो तो कपका स्कूल चला गया है आप उठिये ना, आपको दुकान नहीं जाना है नहीं, दुकान में स्पोट डर नहीं है देखे टपू के पापा, बापू जी के आने का वक्त हो गया है उठ जाए है, वरना बापू जी आ गए और आपको ऐसे सोते हुए पकर लिया ना तो आपको सुवे सुवे मेरे हाथ के नासते क्या बदलिया है बापू जी की डांट खानी पड़ेगी फिर मुझा मत क्या ना बहू लबर आई हाई बापू जी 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 बापू जी जीठिया जाग गए आई हाँ बापू जी कमका ना भी लिया नाते वापस राज के एक अपड़े पहले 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 लिया वो अभे पूरा नहीं नाया हूँ बापू जी आधा कैसे नाते मतलब गीजर में से थंड़ पानी नहीं आ रहा दे या क्यापू कि पापा गीजर गरम पानी के लिए होता है तो उसमें से गरम पानी आएगा ना अगर आपको गीजर में से थंड़ पानी चाहिए तो आपको बातरूम में जद्रेश के बदले यही लगवादगा। हां, जद्रेश बेट्रूम लगा ले। जाग जेग जेग जाग जेग जेग। मुझे क्या बेवकूफ समझाहे। शॉरी बबुजी ओ, थन्डी का मौसा मना तो सुबह सुबह इतने मिठी नेंद आती है कि उठने का मुने नहीं करता ए बबुचा, उल्टा थंडी के मौसम में तो जल्ली उठकर कसरत करनी चाहिए उससे शरील में सपूर्ती और ताजगी रहती है आले स्नीन सब ऐसे बाठ जाते हैं मुझे देख मैं कभी जेर से उठता हूँ तब की बपा बपुजी सही कह रहे है आपको रोज सुबी जल्दी उठकर कसरत करनी चाहिए बिल्कुल, बिल्कुल मैं कोसिस करूँगा मैं जरा ना लेता हूँ बपुजी बिल्कुल, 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